Very good morning my dear student, my name is MUKESH VISHVKARMA और क्लास इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर हम आज शुरू कर रहे हैं। Snapshots बुक का नाम है, एनसीईआरटी की ये बुक है और इसका पहला लेसन हम देखते हैं क्या कुछ खास है इस चैप्टर के अंदर। स्टूडेंट, जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा इसकी ब्रीफिंग बता दूं कि ये चैप्टर मेरा बहुत ही फेवरेट चैप्टर है, मुझे काफ़ी पसंद है इस चैप्टर को पढ़ाना और पढ़ना, और ख़ास तौर पे इसमें जो बाल्य अवस्था, जो चाइल्डहुड की नादानियां हैं, गलतियां हैं, किस तरह से की जाती है और किस तरह से हम गलती करके भी अपने आप को जो है सुपीरियर मानते हैं, यही थिंकिंग इस लेसन के अंदर है। तो बिना देर किए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। एक्चुअली स्टूडेंट, इसमें चैप्टर में है क्या? दिस इज द स्टोरी। ये स्टोरी जो है is totally based on a tribal area. ये स्टोरी जो है ट्राइबल एरिया के बारे में है और ख़ास तौर पे अर्मेनिया एक कंट्री का नाम है और ये दोनों बॉयज़ जो है वो अर्मेनियन बॉयज़ हैं, मतलब अर्मेनिया के रहने वाले हैं और ट्राइबल एरिया से बिलोंग करते हैं। This story is about two poor Armenian boys, Armenian boys who belongs to a tribal whose hallmarks are trust and honesty. अब ये चूंकि थे तो ट्राइब कास्ट से बिलोंग करने वाले थे, पर इनका हॉलमार्क था, इनकी निशानी थी, और निशानी क्या थी? ट्रस्ट और दूसरा ऑनेस्टी, ईमानदारी। एक तो इन पे भरोसा बहुत अच्छे से किया जा सकता है, ये कभी किसी का भरोसा नहीं तोड़ते हैं, और दूसरा ये काफ़ी ईमानदार थे। मतलब ये दोनों, अ, जो वैल्यूज़ है इनमें बहुत ही कूट कूट कर भरी हुई थी। एक तो निहायती ईमानदार और ट्रस्टवर्दी, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या खास है इस स्टोरी के अंदर। तो बिना देर किए हम शुरू करते हैं। One day back there in the good old days when I was nine and the world was full of every imaginable kind of magnificence. ये वन डे बैक, एक दिन पहले की बात है, in a good old days, ये अच्छे पुराने दिनों की बात करते हैं। व्हेन आई वॉज नाइन, मैं नौ साल का था। वर्ल्ड वॉज, दुनिया जो है पूरी तरह से इमेजिनेबल थी, काल्पनिक थी, कल्पना करने योग्य थी, एंड मैग्निफिसेंट, और बहुत ही मैग्निफिसेंस थी, बहुत ही अच्छी थी, ठीक है। And life was still a delightful, जीवन जो है बहुत आमोद प्रमोद से भरा हुआ था, एंड मिस्टीरियस, और उसमें रहस्य भी थे और सपने भी थे। माय कजिन मुराद, मेरा एक कजिन है, मेरा एक ब्रदर है, मुराद नाम है उसका, who was considered crazy by everybody who knew him except me. मेरे अलावा जो कोई उसे जानता है उसे एक क्रेजी बॉय की तरह जानता है। Came to my house at four in the morning, मेरे घर आया कितनी बजे? सुबह सुबह की चार बजे। एंड वॉकअप मी, और मुझे जगाया उसने। सुबह सुबह का माहौल है, चार बजे अगर आकर कोई आपको जगा दे, मतलब आप सोच सकते हैं कि आप पूरी तो नींद में हैं, अभी उठे नहीं हैं, पर अगर कोई जगाए आपको, और ख़ास तौर पे जब चाइल्डहुड होती है हमारी, तो हम बड़ों के कहने पे बेशक ना जगे, पर जो हमारे कंपेनियन हैं, जो हमारे साथी हैं, जो हमारे फेलो हैं, उनको जब हम देखते हैं तो बेशक हमें कोई अगर बड़ा जगह है तो हम नहीं जागते, पर हमारे कंपेनियन जब आके हमें जगा देते हैं तो हम खड़े हो जाते हैं बिस्तर से, क्योंकि सबको पता है कि कुछ न कुछ उल्टा पुल्टा करने के लिए ही बोलेंगे हमको, कुछ अच्छा काम के लिए तो बोलेंगे नहीं। और ऐसे काम के लिए तो चाइल्डहुड में हम हमेशा तैयार रहते हैं। आप सबको भी अपनी चाइल्डहुड की मेमोरीज़ याद आ रही होगी जब आपने भी कुछ ऐसे कहीं तोड़ फोड़ की होगी हल्की फुल्की। बाय द वे, बचपन बहुत ही सुनहरा होता है और बहुत अच्छा होता है। पास्ट बेशक कितना ही बुरा क्यों ना हो, वो वर्तमान में बहुत ही अच्छा ही लगता है आपको। बाय द वे, मेरा भाई जो है मुराद, वो सारे लोग उसे क्रेज़ी कहते हैं। क्रेज़ी का मतलब हल्का सा क्रेज़ी मतलब जिसको सनक आती हो, थोड़ा सा धुनी हो, जिसको धुन लग जाए किसी भी काम की। Came to my house at four in the morning and woke up me tapping on the window of my room. कैसे जगाया? मेरे रूम की जो विंडो थी उसको खटखटाया। On the window of my room. Aram, he said, उसने कहा आरम। अब जिसकी उम्र नौ साल की है उसका नाम आरम है और दूसरे का नाम है Murad. He said, I jumped out of bed and looked out the window. मैं अपने बिस्तर से कूदा और खिड़की की तरफ देखा। I couldn't believe what I saw. मैं सोच भी नहीं सकता था जो मैंने देखा, मतलब जो मेरे विश्वास से परे थी वो चीज़ मैंने देखी। It was morning yet, अभी तो सुबह ही हुई है। It was summer and with a day break not many minutes around the corner of the world it was light enough for me to know I was not dreaming. मतलब जो भोर होती है उससे पहले का ये समय था, वी सूरज पूरी तरह से दस्तखत, दस्तखत नहीं दी थी और सूरज पूरी तरह से अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं करवाया था और लगभग काफ़ी समय बचा था और दुनिया का सारा कोना जो है वो अभी अंधेरे में ही था लगभग, पर फिर भी हल्का हल्का सा उजाला हो जाता है। तो I was not dreaming, मुझे ऐसा तो लग गया था कि मैं शायद सपना नहीं देख रहा हूँ, कुछ न कुछ खास है। My cousin Murad was sitting on a beautiful white horse. मेरा जो कजिन है मुराद, वो एक ब्यूटीफुल वाइट हॉर्स पर बैठा है। I stuck my head out of the window, मैं अपने सिर को बाहर निकालता हूँ, एंड रब्ड माई आईज, और मेरी आँखों को मसलता हूँ और फिर से देखता हूँ, क्योंकि उसे बिलीव नहीं हो रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ। Yes, he said in Armenian. उसने अर्मेनियन लैंग्वेज में कहा, क्योंकि अर्मेनियन बॉयज़ थे तो अर्मेनिया की जो लैंग्वेज है अर्मेनियन वही बोलते हैं। It's a horse, ये घोड़ा है। You are not dreaming, make it quick if you want to ride. तुम सपना नहीं देख रहे हो, जल्दी करो अगर वाकई तुम्हें भी घुड़सवारी करनी है। तो डियर स्टूडेंट, आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आगे क्या करते हैं दोनों बॉयज़ घोड़े की सवारी करते हुए। तो thank you so much for.